नमस्कार, स्वागत है आपका Self Study के चैनल पर। और आज हम अपनी इस वीडियो में Indian Geography यानी भारत के भूगोल की, जिसमें हम प्रीवियस ईयर जो पिछले एग्जाम में क्वेश्चंस आए हुए हैं Indian Geography से लेकर, उन क्वेश्चंस को हम सोल्व कर रहे हैं। और ये जो वीडियो है वो नाइन्थ वीडियो हो रही है। इससे पहले वाली जो एट वीडियो है एक अलग से प्लेलिस्ट बना रखी है इंपॉर्टेंट जीके क्वेश्चंस करके या फिर Geography क्वेश्चंस करके, तो जाकर आप वहां से पिछली आठ वीडियोस वहां पर देख सकते हैं। और पीडीएफ भी प्रोवाइड करवाई गई है, टेलीग्राम के एक लिंक दिया मिलेगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो जाकर आप वहां पर उस चैनल पर जाकर इस वीडियो की पीडीएफ या फिर कहूं कि बाकी जो एट वीडियोस हैं या फिर नौ वीडियोस हैं उनकी पीडीएफ आपको उस टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएंगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए, फर्स्ट क्वेश्चन जो हमारे सामने है वो पूछा गया कि खाद्य फसलों में से ये शामिल है, यानी खाद्य फसलों में क्या क्या चीजें शामिल हैं। और ये जो क्वेश्चन है वो आपके सामने एसएससी सीजीएल के दो हज़ार चौदह में क्वेश्चन पूछा गया था। तो खाद्य फसलें जो हम खा सकते हैं वो फसलें पूछी गई हैं। तो यहाँ पर कपास तो ये नहीं हो सकता, अलसी ये नहीं हो सकता, खाद्यान्न, दालें, दलहन, तिलहन हाँ ये है, जूट ये नहीं हो सकता। तो हमारे सामने ऑप्शन निकल के आता है सी। तो फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा हमारे सामने सी। देखिए, खाद्य फसलों में कौन कौन से आ जाते हैं? दालें, खाद्य तिलहन, मक्का, गेहूं, चावल, आलू, चकुंदर, जौ आदि ये चीजें हमारे सामने आ जाती हैं। अब आते हैं सेकंड क्वेश्चन पे। सेकंड क्वेश्चन पूछा गया है कि I R twenty और रत्ना दो प्रमुख किस्म है, किसकी किस्म है, यानी किस फसल की ये दो प्रमुख किस्म है। तो यहाँ पर आपके सामने ऑप्शन जो चारों में से उसका आंसर हो जाएगा डी, यानी कि धान। देखिए, I R twenty और रत्ना जो है वो धान की प्रमुख किस्म है। इसकी अन्य किस्मों में जो हमारे सामने आती हैं ये ध्यान रखनी है, हमसा, जया, I R eight है, I R thirty six है, पूसा वन है, हेमा और राजेश्वरी, ये धान की प्रमुख किस्में आ जाती हैं। और आपके सामने फूड क्रॉप, आपके सामने एक मैप भी दिया है जिसमें सबसे ज्यादा एरिया में क्या क्या चीजें होती हैं, वीट, राइस, मिलेट, ये सब चीजें आपको देख लेनी है। अब आते हैं थर्ड क्वेश्चन पे। थर्ड क्वेश्चन में पूछा गया है कि झूम कृषि अभी भी कहाँ प्रचलित है। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि दो हज़ार सात में एसएससी टैक्स असिस्टेंट में ये क्वेश्चन पूछा गया था, स्टेनोग्राफर दो हज़ार चौदह में ये क्वेश्चन पूछा गया था। तो मिजोरम, नागालैंड, मणिपुर, तो ये कहाँ पर या फिर इन तीनों में सभी जगह पे प्रचलित है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा डी। यानी देखिए, मुख्यतः उष्ण कटिबंधीय क्षेत्रों में पेड़ों और वनस्पति को काट कर उनको साफ कर कर और जो बची हुई वनस्पति जो बच जाती है उनमें उनको जलाकर उस स्थान को खाली किया जाता है। इसको एक तरीके से स्थानांतरित या इंग्लिश में शिफ्टिंग कल्टीवेशन या फिर एक झूम कृषि। ध्यान रखना है आपके सामने जो नाम यहाँ पर आए हैं, स्थानांतरित, शिफ्टिंग और झूम, इन तीनों नाम से इसको पुकारा जाता है। और इस प्रक्रिया में क्या होता है कि जो जली हुई पेड़ों की वनस्पति होती है उसकी राख एक तरीके से उर्वरक का काम करती है। साफ की गई भूमि पर पुराने उपकरणों और लकड़ी के हल आदि से जुताई करके बीज बो दिए जाते हैं। फसल पूर्णतः जो है वो प्रकृति पर निर्भर होती है। ऐसी कृषि सारे पूर्वोत्तर भारत के पहाड़ियों पर आदिम जातियों द्वारा की जाती है। तो हमारे सामने ये राइट आंसर इसका हो जाएगा डी, यानी मिजोरम, मणिपुर, नागालैंड, ये जो हमारे नॉर्थ ईस्टर्न जो स्टेट है वहां पर ये जो झूम कृषि है वो की जाती है। अब फोर्थ क्वेश्चन पूछा गया है कि झूम कृषि डैश से संबंधित है। देखिए अभी आपके सामने जो तीन नाम आए थे उन्हीं में से तीन नामों से आपको पकड़ना है। स्थानांतरण कृषि, एस एस सी सी पी ओ के अंदर ये क्वेश्चन आया हुआ है दो हज़ार सत्रह के अंदर, तो ये क्वेश्चन रिपीटेड होते ही होते हैं दो हज़ार सात में, दो हज़ार चौदह में, दो हज़ार सत्रह के अंदर। तो फोर्थ का आंसर हो जाएगा आपके सामने सी। अब फिफ्थ क्वेश्चन है कि खेती की झूम विधि का व्यवहार हुआ करता है। अब फिर से वही, कहां पर? मध्य उच्च भूमि में, हिमाचल प्रदेश में, तटीय तमिलनाडु में या नागालैंड में? ये दो हज़ार सात में क्वेश्चन आया हुआ है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा डी। एक क्वेश्चन को अगर हमने सही से पढ़ लिया तो उससे देखिए कितने सारे क्वेश्चन हम कर सकते हैं। अब आते हैं सिक्स्थ क्वेश्चन पे। झूम है क्या है? एक लोक नृत्य है, एक नदी का नाम है, या भारत के उत्तर पूर्व की एक जनजाति है, या कृषि खेती का एक प्रकार है। तो भाई आपके सामने आंसर इसका हो जाएगा डी। एस एस सी सी पी ओ के अंदर दो हज़ार बारह के अंदर ये क्वेश्चन पूछा गया था। क्लियर? तो देखिए दो हज़ार सात, दो हज़ार बारह, दो हज़ार बारह, दो हज़ार चौदह, दो हज़ार सत्रह, एक क्वेश्चन कितनी बार पूछा गया है उसी से रिलेटेड। अब बात करें सेवेंथ क्वेश्चन में, निम्नलिखित में से कौन सी एक रोपण फसल है, फसल नहीं है, रोपण फसल नहीं है। तो यहां पर आ जाएगा आपके सामने ईख यानी डी। देखिए रोपण फसल के अंतर्गत कौन सी आती है? चाय आती है, कहवा आती है, रबड़ की फसलें आती है। ईख जो है वो रोपण फसल के अंतर्गत नहीं आती है। देखिए फसल के उगाने के जो एक कैटेगराइज किया गया है, विद्वानों ने क्या कहा है, जो एक्सपर्ट्स उन्होंने कहा है कि जो ईख है वो भी एक तरीके से रोपण फसल है, लेकिन भारत के रिस्पेक्टिव में हम बात करें तो यहाँ पर ये गलत आंसर हो जाएगा। यहाँ पर फार्मिंग सिस्टम भी मैंने आप लोगों के एक मैप लगा रखा है जिसमें ट्रेडिशनल सिस्टम है, एक सेमी कॉमर्शियल सिस्टम आता है, एक कॉमर्शियल सिस्टम आता है, जिसमें ट्रेडिशनल में shifting cultivation related bush fallow system आ जाता है, नोमेडिक हार्डिंग आ जाती है इसके अंदर। ये सब चीजें आपको देख लेनी है। और मध्य प्रदेश विशालतम उत्पादक है, किसका है? तो यहां पर देखिए दो हज़ार सत्रह अठारह में ये क्वेश्चन पूछा गया है, दो हज़ार ग्यारह के सी एच एस एल के अंदर, ये सी एच एस एल के अंदर क्वेश्चन पूछा गया था। तो यहां पर आपको ध्यान रखना है। देखिए दो हज़ार सत्रह अठारह में मध्य प्रदेश है दाल और तिलहन, कुल नौ तिलहन उसमें नंबर वन पे रहा था उत्पादक में, परंतु कपास के उत्पादक में जो है वो गुजरात और मक्के के उत्पादन में जो है वो कर्नाटक जो है वो प्रथम स्थान पर रहा था। तो विशालतम उत्पादक यहाँ पर इसमें राइट आंसर देखिए तिलहन और दालों का दो दो चीजें आ जाती हैं, लेकिन इसलिए यहाँ पर राइट आंसर कुछ हो नहीं पाएगा। ओके, अब बात करते हैं नाइन्थ क्वेश्चन की। पूछा गया है कि भारत में, एक मिनट, भारत में गेहूं की निम्न जातियों में से किसकी खेती की जा रही है? यानी कि ऑब्वियसली जैसे हमने चावल की किस्म देखी, ऐसे गेहूं की भी किस्म होती है।
यानी टाइप होते हैं, तो उसमें किसकी टाइप जो है हमारे देश में सबसे ज्यादा की जाती है? देखिए आपके सामने इमेर, ब्रेड, क्लब, डुरुम, ये अलग अलग गेहूं के टाइप दे रखे हैं, तो इसमें कौन सी की जाती है? दो हज़ार बारह सी सी जी एल के अंदर ये क्वेश्चन पूछा गया था। तो यहाँ पर आपके सामने हो जाएगा ब्रेड गेहूं। देखिए जो यहाँ पर आपके सामने जो ऑप्शन दे रखे हैं, एक क्लब गेहूं या फिर इसको टी स्फेरिकोकम, ये अजीब सा ही नाम है, इसको देख लेना। उसके अतिरिक्त जो तीनों प्रजाति हैं खेती भारत के लिए की जाती है, लेकिन इस क्लब को छोड़ दें उसके अलावा तीनों जो है वो भारत में की जाती है, यानी इसको हटा दें तो तीनों की जाती है। लेकिन उन्नीस सौ पैंसठ दो हज़ार सात के दौरान जो हरित क्रांति हुई थी, सबसे अधिक जो है वो ब्रेड वीट की किस्म जारी की गई थी। इसलिए कहा जा सकता है कि भारत में ब्रेड गेहूं जो है वो सबसे ज्यादा की जा रही है। अब सोपान कृषि कहाँ की जाती है? पहाड़ों की ढलानों पर, शुष्क क्षेत्रों में, छतों पर, पहाड़ों की चोटी पर। ये सी सी एच एस एल के अंदर दो हज़ार ग्यारह में क्वेश्चन पूछा गया था। तो इसका आंसर हो जाएगा पहाड़ों की ढलानों पर। देखिए सोपान का मतलब होता है एक सीढ़ी नुमादार जो है वो खेती करना, जैसे आप ये इस इमेज में देख पा रहे हैं, सीढ़ी नुमादार एक खेती कर देना, ताकि ऊपर से जब भी पानी आता है, बारिश होती है, पानी आता है, तो मिट्टी कट ना जाए। तो इसलिए मिट्टी को कटने से बचाने के लिए एक सीढ़ी नुमादार जो है वो खेती कर दी जाती है। तो पृथ्वी पर मानव जीवन को सुरक्षित रखने के लिए मृदा अपरदन यानी मिट्टी के कटने को रोकना बहुत ज्यादा जरूरी है। पहाड़ों की ढलानों पर जो है वो मिट्टी अपरदन यानी मिट्टी का कटना, उसको रोकने के लिए सीढ़ीदार सीढ़ीदार जो है या फिर सोपानी कृषि की जाती है। नीचे आप इसको ध्यान रखना है। अब बात करते हैं उस खाद्य फसल का नाम बताइए जो भारत में सबसे अधिक उपजती है। तो कौन सी उपजती है? तो यहाँ पर आपके सामने डी इसका आंसर हो जाएगा चावल। यहाँ पर आपके सामने एक जो मैप दिया है दो हज़ार सोलह सत्रह के आंकड़े हैं, जिसमें बताया गया है कि सबसे ज्यादा चावल कहाँ हो रहे हैं। तो आपके सामने यहाँ पर ऑप्शन भी लिखे हुए, ऑप्शन क्या है इमेज के अंदर नंबर भी लिखे हुए हैं, नंबर वन, नंबर टू, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि नंबर थ्री। और पंजाब के अंदर, जबकि ये एक ऐसा राज्य है नहीं जहाँ चावल उगे, लेकिन फिर भी यहाँ पर चावलों की खेती बहुत ज़्यादा हो रही है, नंबर थर्ड में आता है। तो दिए गए दिए गए फसलों में चावल जो है वो सबसे ज़्यादा उपजती है भारत के अंदर। दो हज़ार सत्रह अठारह के आंकड़ों के अकॉर्डिंग अगर बात करें, चावल जो है वो एक सौ बारह पॉइंट नौ एक, गेहूं जो है निन्यानवे पॉइंट सेवन जीरो और मक्का जो है वो अट्ठाईस पॉइंट सेवन टू, जबकि ज्वार जो है चार पॉइंट नौ पाँच मिलियन टन था। यानी कि नंबर वन पे चावल, नंबर सेकंड के ऊपर गेहूं आती है। भारत में अधिकतम कृषि योग्य घेरने वाली फसल कौन सी है? अभी हम करके आए हैं, तो इसमें हो जाएगा आपके सामने चावल। क्लियर, ए इसका आंसर हो जाएगा।
थर्टींथ क्वेश्चन पे आते हैं। पूछा गया कि भारत की निर्यात मद के रूप में कौन सी कौन से मसाले मूल्य की सर्वोच्च, ध्यान रखना मसाले की मूल्य में सर्वोच्च स्थिति है। हम जो बाहर दूसरे देशों में भेजते हैं मसाले की फसलों में कौन सी आ जाती है, तो इसमें आ जाती है बी, सूखी लाल मिर्च। ध्यान रखना। देखिए भारत के निर्यात के अगर हम दृष्टि से अगर हम बात करते हैं तो सूखी जो लाल मिर्च है मसाले की वो मुख्य रूप से सर्वोच्च स्थिति में है, यानी कि सबसे ज्यादा इसी की जो है वो हम एक्सपोर्ट करते हैं इसको। अब यहाँ पर दो हज़ार बारह तेरह के आंकड़ों की अगर हम बात करें तो दो लाख अड़तीस हजार साठ पॉइंट नौ जीरो लाख रुपए की जो है वो सूखी लाल मिर्च का निर्यात किया था। जबकि मिर्च यानी पेपर जिसको हम कहेंगे उसकी यहाँ पर हमारे सामने आंकड़े दिए गए हैं तिरसठ हजार आठ सौ दस। हल्दी जो है टर्मरिक यानी कि इसमें पचपन हजार चार सौ सतासी पॉइंट सात जीरो लाख रुपए, ध्यान रखना इनके आगे लाख रुपए लिखा हुआ है। और इलायची जो है वो दो इक्कीस हजार दो सौ पंद्रह पॉइंट जीरो चार जो है वो लाख रुपए इसका निर्यात किया गया था। इस प्रकार जो है वो लाल मिर्च यानी चिली जो इसकी स्थिति मुख्य रूप से सर्वोच्च है। एस एस सी ने वैसे बात करें इस आंसर इस क्वेश्चन का जो आंसर है वो ए दिया था, यानी मिर्च दिया था, मिर्च दिया है जो कि गलत है। एस एस सी ने प्रश्न पत्र में मिर्च का अंग्रेजी रूपांतर जो पेपर दिया था जिसका अर्थ होता है काली मिर्च। वर्तमान स्थिति के रूप में अगर हम देखें दो हज़ार अठारह उन्नीस में काली मिर्च यानी पेपर जो है वो उसकी जो हम कहेंगे इतना रुपया जो है वो इसको एक्सपोर्ट करने में हमें मिलता है। यहाँ पर हल्दी, मिर्च और इलायची इन सब के आंकड़े यहाँ पर दिए हैं, तो आपको देख लेना कि राइट आंसर क्या होगा। अब बात करते हैं फोर्टीन्थ क्वेश्चन में। फोर्टीन्थ क्वेश्चन में पूछा गया कि जायद मौसम मौसम में उगाई जाने वाली फसल कौन सी है भाई, तो इसके आपके सामने आंसर हो जाएगा ए यानी तरबूज। तो यहाँ पर आपके सामने क्लासिफिकेशन ऑफ क्रॉप्स भी दी हुई है, क्रॉप्स भी दी हुई है, जिसमें खरीफ मानसून की क्रॉप कहा जाता है, जायद समर क्रॉप कहा जाता है, रबी जो विंटर। अब यहाँ पर आप देखें planted in March harvested in June, कब बोई जाती है कब काट ली जाती है, तो इसमें यहाँ पर वाटरमेलन भी आपको दिखेगा, कुकुम्बर भी आपको यहाँ पर दिख जाएगा यानी खीरा। तो ये सब चीजें आपको देख लेनी है। फिर से अब यहाँ पर देख लेते हैं कि जो जायद की जो फसल है मार्च में बोई जाती है जैसे बोला गया, काट कब ली जाती है इसको, जून में इसको काटा जाता है। खीरा हो गया, ककड़ी हो गया, तरबूज हो गया, इसकी प्रमुख फसलें हैं। रबी की जो फसल है वो सामान्यतः अक्टूबर में बोई जाती है, ध्यान रखना अक्टूबर नवंबर ये यहाँ पर बोई जाती है और इसको काट लिया जाता है, इसको काट लिया जाता है मार्च में काटी जाती है यानी मार्च अप्रैल इसमें तब इसको काट लिया जाता है। जबकि जो खरीफ की जो फसल है वो जून जुलाई में बोई जाती है और अक्टूबर अक्टूबर नवंबर में इसको काटा जाता है। गेहूं हो गया, जौ हो गया, चना हो गया, मटर हो गया, सरसों हो गया, वो रबी की फसल है। रबी की फसल कौन कौन सी, क्योंकि इससे रिलेटेड भी क्वेश्चन अभी आएंगे।
उसकी प्रमुख फसल है। और जबकि बात करें चावल, ज्वार, बाजरा, कपास, मक्का, ये जो है वो गन्ना हो, ये खरीफ की प्रमुख फसलें हो जाती हैं। अब बात करते हैं अंतवर्ती यानी जायद। जायद की जो प्रमुख फसलें हैं, देखिए जायद की अगर हमने आप देखा हो तो ये वाटरमेलन, कुकुम्बर, ये सब चीजें हो गई। अब ये जायद जो है इससे रिलेटेड क्वेश्चन पूछा गया है, तो यहाँ पर इसके सामने आपके सामने बी इसका आंसर सही हो जाएगा कि प्रतिस्थापित फसलें जो तब बोई जाती हैं या रोपित की जाती हैं जब नियमित फसलें उगने में असफल हो जाएं। क्लियर। तो यहाँ पर होता है अंतवर्ती या फिर कहीं जायद, इसके दो नाम है अंतवर्ती और जायद। फसलें एक प्रकार की एक प्रतिस्थापित फसलें हैं जो तब बोई जाती हैं जब नियमित फसलें उगने में असफल हो जाती हैं। एस एस सी सी पी दो हज़ार बारह के अंदर ये क्वेश्चन पूछा गया था, सी एच एस एल दो हज़ार ग्यारह के अंदर ये क्वेश्चन पूछा गया था। निम्नलिखित में से किनका उत्पादन खरीफ के मौसम में नहीं किया जाता? तो अभी हमने जैसे देख कर आए हैं, इसका आंसर हो जाएगा जौ और सरसों। अभी हमने पीछे की जो क्वेश्चन है उसके अंदर हमने बहुत अच्छे से देखा है कि कब बोई जाती हैं, कब उनको काट लिया जाता है। ये पूछा जाता है कि कब कौन सी फसल बोई जाती है, कौन सी फसल के अंदर इसको काटा जाता है, कौन से सीजन के अंदर इसको काटा जाता है, और रबी की फसल में कौन कौन सी आती हैं और खरीफ की फसलों में कौन कौन सी आती हैं, ये सब चीज़ें आपको ध्यान रखनी है। निम्नलिखित में से कौन सी भारत की रबी फसल नहीं है? देखिए पूछ लिया ना, तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा डी, जूट। अब पूछा कि रबी फसल नहीं है, फिर से ये देखिए दो हज़ार सत्रह के अंदर एक क्वेश्चन पूछा गया, दो हज़ार दस के अंदर एक क्वेश्चन पूछा गया। जस्ट आपको यह याद रखना है कि खरीफ की फसल कौन सी है, रबी की फसल कौन सी है, और उसके आधार पर देखिए कितने सारे क्वेश्चन पूछे गए। तो एटीन्थ का आंसर हो जाएगा हमारे सामने सी, मूंगफली। मूंगफली जो है वो एक खरीफ फसल है, जबकि जौ, गेहूं, सरसों, मसूर और चना जो है वो एक रबी फसल है। फिर से रबी फसल के मौसम में भारत में निम्नलिखित में से कौन सी फसल समूह में उगाई जाती है? इसका राइट आंसर हो जाएगा सी, गेहूं, सरसों, चना। क्लियर। यहाँ पर रबी की मौसम की फसल है, चावल, मक्का, बाजरा ये खरीफ की फसल है। तो रबी रबी और ये खरीफ, ये तो आपको रट लेना है, इनको कुछ भी भूलना नहीं है इन दोनों को। क्लियर। अब बात करते हैं ट्वेंटी क्वेश्चन की। सरसों के बीज का सबसे अधिक उत्पादन करने वाला राज्य कौन सा है? भैया इसमें आता है राजस्थान, टॉप कर जाता है। तो यहाँ पर आपके सामने लिखा हुआ है ग्राउंड नट, सोयाबीन, सनफ्लावर, मस, ये सारी चीजें आपको यहाँ पर इस ऑयल सीड के अंदर आपको दी हुई मिलेंगी इस मैप के अंदर। अब दो हज़ार सत्रह अठारह के आंकड़े अगर मैं बात करूं तो सरसों के प्रमुख उत्पादन में जो आपको ध्यान रखनी है, नंबर वन पे राजस्थान है, सेकंड पे हरियाणा और थर्ड नंबर पे मध्य प्रदेश है। तो राजस्थान, उत्तर प्रदेश, हरियाणा हमारे सामने यहाँ पर राइट आंसर हो जाएंगे। अब यहाँ पर बात करते हैं पठार की स्थलाकृति आदर्श है। जो पठार होते हैं ना, थोड़े से जमीन से ऊपर उठे हुए होते हैं, पहाड़ होते हैं, पठार होते हैं, फिर मैदान आते हैं, तो बीच का एक एरिया हम कह सकते हैं, वो किसके लिए है? देखिए पठार जो है वो ज़्यादातर खनन के लिए उपयुक्त स्थान है। तो यहाँ पर सी इसका आंसर हो जाएगा। क्लियर।
बाईसवें क्वेश्चन पे आते हैं। बाईसवें क्वेश्चन में पूछा गया कि भारत के एक ढलानदार पर्वतीय भूभाग जो दो सौ सेंटीमीटर से अधिक वर्षा वहां पर प्राप्त होती है, वहां निम्नलिखित में से कौन सी फसल बढ़िया हो सकती है, ये पूछा गया है। तो यहाँ पर जो है वो जहां पर दो सौ सेंटीमीटर से अधिक वर्षा हो रही है तो वहां चाय की फसल काफी अच्छी होती है, तो इसका डी आंसर हो जाएगा। एस एस सी सेक्शन ऑफिसर परीक्षा दो हज़ार छह के अंदर ये क्वेश्चन पूछा गया था, तो डी इसका आंसर हो जाएगा। ट्वेंटी थर्ड क्वेश्चन में पूछा गया कि भारत किसका सबसे बड़ा उत्पादक और निर्यातक है। अब यहाँ पर इस क्वेश्चन का आंसर हम दे नहीं पाएंगे। रीजन ये है कि देखिए एफ ए ओ के दो हज़ार तेरह के आंकड़ों के अनुसार अगर हम बात करें, कपास जो बीज है उसके उत्पादन में चीन जो है वो नंबर वन पे है, सेकंड नंबर पे भारत रहा था। और चीन ने इसी अवधि में एक लाख छब्बीस बारह हजार दो सौ बीस बारह हजार छः सौ बीस जो है वो हजार टन उत्पादन के साथ, और भारत जो है वो बारह हजार दो सौ उनतीस हजार उत्पादन के साथ पीछे रहा था, यानी सेकंड नंबर पे हम आए थे। दो हज़ार पंद्रह की अगर मैं बात करूं अबरक, अबरक का सबसे बड़ा उत्पादन जो है वो ब्राजील जो था, तो यहाँ से इसमें से कपास तो वैसे कट गया क्योंकि चीन नंबर ले गया, अबरक जो है वो ब्राजील लेके चला गया। दो हज़ार सत्रह में तांबे दो हज़ार सत्रह में जो तांबे का सबसे बड़ा उत्पादक जो वो चिली रहा था, तो चिली यहाँ पर जो है वो तांबा लेके चला गया पाँच हज़ार पाँच सौ चार टन, पाँच हज़ार पाँच सौ चार हज़ार टन। और दो हज़ार चौदह में जो चाय का सबसे बड़ा उत्पादक जो है वो चीन रहा था, तो चाय भी चला गया यहाँ से, तो भारत का यहाँ पर कहीं भी स्थान नहीं आ जाएगा। क्लियर। अब बात करते हैं ट्वेंटी फोर्थ क्वेश्चन की, किस भारतीय राज्य को चाय का उत्पादक राज्य नहीं माना जाता? तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा छत्तीसगढ़। तो देखिए छत्तीसगढ़ को सामान्यतः चाय का उत्पादक राज्य नहीं माना जाता। दो हज़ार अठारह अगर हम उसके आंकड़ों के अनुसार बात करें तो असम जो है वो छह सौ इक्यानवे पॉइंट नौ एक मिलियन किलोग्राम और पश्चिम बंगाल तीन सौ चौरानवे point zero zero million kilogram, Tamil Nadu एक सौ अट्ठावन पॉइंट आठ छः मिलियन किलोग्राम और केरल जो है वो साठ पॉइंट आठ दो मिलियन किलोग्राम चाय का उत्पादक हुआ है। वाणिज्यिक स्तर पर रबड़ का उत्पादक भारत में निम्नलिखित में से किस राज्य समूह में होता है? तो बी इसका आंसर होगा केरल, तमिलनाडु, कर्नाटक। देखिए वाणिज्यिक स्तर पर रबड़ का उत्पादक करने वाले भारत के तीन प्रमुख जो राज्य हैं वो एक केरल है, कर्नाटक है, तमिलनाडु। दो हज़ार चौदह पंद्रह के आंकड़ों की अगर हम बात करें और दो हज़ार अठारह उन्नीस में, तो दोनों के अनुसार प्राकृतिक रबड़ उत्पादन में जो केरल है उसने नंबर वन ही अपना प्लेस बनाए रखा है। अब इसके अलावा जो है केरल के बाद त्रिपुरा, कर्नाटक, असम, तमिलनाडु, ये सब चीजें आपको ध्यान रखनी है। ट्वेंटी सिक्स क्वेश्चन में आते हैं, निम्नलिखित में से किसको भारत की नकदी फसल माना जाता है? नकदी फसल यानी प्याज, इसमें राइट आंसर हो जाएगा प्याज। अब बागान कृषि पैदा करती है तो इसमें बी खाद्येतर फसलें। बागानी कृषि के अंतर्गत चाय हो गया, कहवा हो गया, नारियल, रबड़, इलायची, मिर्च, हल्दी, जो खाद्येतर फसलें उनको उपजाया जाता है। अब ट्वेंटी एट्थ क्वेश्चन में पूछा गया कि कुल फसल प्रतिशत के रूप में भारत में खाद्यान्न का कितना उत्पादन होता है? तो सी सेवेंटी परसेंट। देखिए भारत में जो खाद्यान्न जो फसल है उसके अंतर्गत कुल कृषि जितनी भारत के अंदर होती है उसमें लगभग sixty four point three two प्रतिशत खाद्यान्न फसल का है, जबकि इसका कुल खाद्यान्न का उत्पादन लगभग सेवेंटी परसेंट का योगदान है। वर्ष दो हज़ार चौदह पंद्रह के जो सकल कृषि क्षेत्र में बासठ पॉइंट छह छह प्रतिशत भाग का खाद्यान्न फसलों में कृषि की गई थी। भारत में फसलों के सकल क्षेत्रफल में खाद्यान्न का क्षेत्रफल है, ये फिर से वही आ जाएगा साठ से सेवेंटी परसेंट, इसका बी आंसर हो जाएगा। अब पूछा गया है कि भारत में गेहूं का सबसे अधिक उत्पादन करने वाला राज्य कौन सा है? तो यहाँ पर आ गया आपके सामने answer B Uttar Pradesh. Number one पे है उत्तर प्रदेश, सेकंड पे पंजाब है, थर्ड पे मध्य प्रदेश आ जाता है। जूट उत्पादन में सबसे प्रचुर प्रदेश कौन सा है? जूट उत्पादन में आ जाएगा आपके सामने पश्चिम बंगाल। क्लियर। देखिए यहाँ पर ये मैंने आपके सामने टॉप टेन वीट जो प्रोड्यूसिंग राज्य हैं उनको मैंने लगा रखा है, तो ध्यान रखना नंबर वन पे उत्तर प्रदेश है, नंबर सेकंड के ऊपर आपके सामने मध्य प्रदेश आ जाता है, और यहाँ पर यहाँ पर ये देखिए ये दो हज़ार पंद्रह सोलह के आंकड़े हैं और ये दो हज़ार अठारह उन्नीस के आंकड़े हैं, तो इसमें ऊपर नीचे हुआ हुआ है। ठीक है, तो ये सब चीज़ें आपको एक बार नई चीज़ों को देख लेना है कि कौन सा किसमें टॉप कर रहा है। अब बात करते हैं इस थर्टी फर्स्ट क्वेश्चन की, इसका आंसर हो जाएगा ए, सर्वाधिक जूट का। जूट का अगले जो क्वेश्चन आएगा उसके अंदर हम आपको मैप के थ्रू भी दिखा देंगे कौन सा राज्य जो है वो टॉप पे चल रहा है, उसके बाद number one, second number second, top three तक तो आपको चीजें ध्यान रखनी ही रखनी है। देखिए सर्वाधिक जूट में भारत में पश्चिम बंगाल इसने टॉप किया है। वर्ष दो हज़ार बारह में तेरह में जो देश के कुल जूट का जो कृषि क्षेत्र का छियासठ पॉइंट छह सात परसेंट जो है वो इसमें पश्चिम बंगाल के पास था। और अगर हम बात करें दो हज़ार अठारह उन्नीस में पश्चिम बंगाल ने कुल जूट उत्पादन लगभग अठहत्तर पॉइंट सात तीन प्रतिशत उत्पादित किया, तो बहुत ज़्यादा है ये। भारतीय जूट उद्योग के लिए प्रमुख प्रतिद्वंदी कौन है भाई? ये प्रमुख प्रतिद्वंदी आ जाता है हमारे सामने बांग्लादेश, सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। भारत में जूट का अधिकतम क्षेत्र कहाँ पर है? तो डी इसका यानी पश्चिम बंगाल है। इसके सामने फिर से हमने वही क्वेश्चन किया, बिहार आ जाता है सेकंड नंबर पे, असम, फिर उड़ीसा। ये सब चीजें आपको ध्यान रखनी है। दूध उत्पादन में संसार में भारत का कौन सा स्थान है? तो दूध के अंदर अगर हम बात करें डी यानी पहला, भारत का संसार में दूध उत्पादन में पहला स्थान है। भारत वर्ष उन्नीस सौ अट्ठानवे से लगातार विश्व दूध उत्पादन में प्रथम स्थान बनाकर रखा हुआ है। भारत में दूध उत्पादन की अग्रणी श्रेणी में उत्तर प्रदेश आता है। ये सब चीजें आपको ध्यान रखनी है। State wise estimate of milk production, ये एक मैप मैंने आपको प्रोवाइड भी करवा रखा है। क्लियर।
अब बात करते हैं हरित क्रांति पद का प्रयोग उच्च उत्पादन दर्शाने के लिए किया गया था, तो सी प्रति हेक्टेयर कृषि उत्पादकता बढ़ाकर। एसएससी टैक्स असिस्टेंट दो हज़ार नौ के अंदर एक क्वेश्चन पूछा गया था। डैश की डैश के बाद की अवधि के दौरान खाद्यान्नों विशेषतः गेहूं के उत्पादन में बहुत ज़्यादा वृद्धि हो गई थी, तो कब हुई थी ये? नाइनटीन सिक्सटी सिक्स के बाद। ठीक है, नाइनटीन सिक्सटी टू जब ये एक तरीके से हमारा देश जो है चीन के साथ युद्ध में व्यस्त था, तो उस वक्त हमारे खाने के लाले पड़ गए थे हमारे देश को, तो एक तरीके से हरित क्रांति उस वक्त देश के अंदर इंट्रोड्यूस की गई थी। सब्सिडी वहां पर दी गई थी किसानों को कि आप इन फसलों को उगाइए, अगर कोई नहीं खरीदेगा तो हम खरीदेंगे एटलीस्ट इतनी मिनिमम प्राइस पे। तो एम एस पी एक तरीके से इंट्रोड्यूस की गई थी, तो वो सब चीज़ें वहाँ पर की गई थी। तो नाइनटीन सिक्सटी सिक्स के बाद हम कह सकते हैं कि एक तरीके से बूम आ गया था हमारी कृषि के अंदर। और आप देखिए दो हज़ार अठारह उन्नीस के अगर एक आंकड़े की बात करूँ तो एक एक हज़ार इक्कीस पॉइंट नौ लाख टन का उत्पादन हुआ था। वहीं अगर उन्नीस सौ पैंसठ छियासठ में बात करूं तो एक सौ चार, देखिए कितना ज़्यादा उत्पादन हम आज की डेट में कर रहे हैं। तो यहाँ पर बहुत ज़्यादा एक बूम आ गया था। हरित क्रांति सबसे अधिक फसल आ, सफल रही थी। कहाँ पर ये सफल रही थी? पंजाब, हरियाणा, उत्तर प्रदेश में सबसे ज़्यादा ये सफल रही थी। सी पी ओ दो हज़ार छह का ये क्वेश्चन है, सी पी ओ दो हज़ार दस के अंदर ये क्वेश्चन पूछा गया है। तो ये सब चीज़ें आपको ध्यान रखने ली हैं। फिर इसके बाद कर लेते हैं थर्टी एट क्वेश्चन की। इसमें पूछा गया कि भारत में हरित क्रांति के अंतर्गत विकसित बीज वाली फसलों के उच्च पैदावार वाली किस्म का चयन कीजिए। तो इसमें आंसर हो जाएगा आपके सामने सी, चावल, गेहूं, ज्वार, बाजरा और मक्का। और यहाँ पर आपको ये एग्रीकल्चर रिवॉल्यूशन इन इंडिया ये सब चीज़ें देखने को मिल रही है। वीट रिवॉल्यूशन, वाइट रिवॉल्यूशन किससे रिलेटेड था? मिल्क से। राउंड रिवॉल्यूशन पोटैटो से, रेड रिवॉल्यूशन टमाटो और वीट से, सिल्वर रिवॉल्यूशन हो गया एग से, येलो रिवॉल्यूशन हो गया ऑयल यानी तिलहन की जो उन फसलों से, ग्रीन रिवॉल्यूशन फूड ग्रेन से, ब्लैक रिवॉल्यूशन पेट्रोलियम प्रोडक्ट से, गोल्डन रिवॉल्यूशन हो जाता है फ्रूट हॉर्टिकल्चर से, ब्लू रिवॉल्यूशन हो जाता है मछली पालन से। हरित क्रांति का संबंध किस फसल से? तो इसमें आपके सामने हो जाएगा बी, गेहूं। क्लियर। अब आते हैं भारत में हरित क्रांति का एक और नाम है, तो इसका आंसर हो जाएगा बीज, उर्वरक और सिंचाई, ए इसका हो जाएगा। भारत में हरित क्रांति से तात्पर्य उन्नत किस्म के बीज, उर्वरक, सिंचाई क्रांति से। चूंकि हरित क्रांति के तीन प्रमुख मूल घटक थे जिसके बिना इसमें सुधार हरित क्रांति के लक्ष्य को पाना असंभव था। एच why we कार्यक्रम भारत में डैश भी कहा जाता है, तो इसका ए आंसर हो जाएगा श्वेत क्रांति। देखिए भारत के उत्तर प्रदेश को राज्य को क्या जाता है? चीनी का कटोरा कहा जाता है। दो हज़ार अठारह उन्नीस में अनुमानित आंकड़ों के अनुसार उत्तर प्रदेश चीनी उत्पादन में शीर्ष स्थान पर था, जबकि महाराष्ट्र जो है वो इसका दूसरे स्थान पर था। खैर इससे कोई रिलेटेड नहीं है, ये अलग ही आपके सामने इन्फॉर्मेशन आ गई है, लेकिन इसका आंसर हो जाएगा ए।
अब भारत के किस राज्य को चीनी का कटोरा कहा जाता है? वो उत्तर प्रदेश हो जाएगा, अभी हम इस चीज को पढ़कर आए हैं तो ये इसका आंसर हो जाएगा। भारत में किस राज्य को धान का कटोरा कहा जाता है? तो सी आंध्र प्रदेश हो जाएगा। ये सब चीजें आपको ध्यान रखनी है, धान का कटोरा, चीनी का कटोरा, तो ये सब चीजें आपको अच्छे से देखिए। ये रहा top ten sugar cane producing state जो है दो हज़ार सत्रह अठारह के अकॉर्डिंग बात करें तो उत्तर प्रदेश नंबर वन पर है, सेकंड नंबर पे महाराष्ट्र आ जाता है, थर्ड नंबर पे कर्नाटका आ जाता है, फोर्थ नंबर पे तमिलनाडु आ जाता है। तो ये सब चीज़ें आपको लाइन वाइज याद रखनी है, एटलीस्ट टॉप थ्री चीज़ें तो आपको याद रहनी ही चाहिए। तो भारत में कृषि को दुष्प्रभावित करने वाला मौसम का सबसे बड़ा महत्वपूर्ण तत्व कौन सा है? वर्षा यानी बारिश है, वृष्टि जिसको कहा जाता है, क्योंकि इसका अनियमित है, कभी भी हो जाती है, कभी एक तरीके से जुआ है, मानसून एक जुए की तरह कहा जाता है हमारे यहाँ पर। ऑपरेशन फ्लड की अगर हम बात करें वो किससे संबंधित है? वो दूध से संबंधित है, ठीक है, फ्लड लिक्विड ऐसे समझ लो, तो ए हो जाएगा। पहला चरण जो उन्नीस सौ सत्तर सत्तर अस्सी के दौरान, द्वितीय चरण इक्यासी पिचासी में, तृतीय चरण जो पिचासी छियानवे के अंदर चलाया गया था। क्लियर। अब श्वेत क्रांति यानी कि व्हाइट रिवोल्यूशन हम बात करें तो फिर से वही दूध उत्पादन से हो जाएगी, बी इसका आंसर हो जाएगा, ये ऑलरेडी यहाँ पर लगा ही हुआ है। भारत की कुल जनसंख्या का कृषि में नियुक्त प्रतिशत कितना है? देखिए इसमें अगर हम बात करें तो एस एस सी ने इसका आंसर सी यानी सेवेंटी परसेंट दिया है। खैर आपको ध्यान रखना है कि इसका एक आंकड़ा निकल कर आता है सिक्सटी एट पॉइंट एट, तो यहाँ पर एक अप्रोक्सीमेट आंसर निकलता है हमारे सामने, सी इसका आंसर निकालता है एस एस सी। नीली क्रांति यानी ब्लू रिवोल्यूशन किससे रिलेटेड है? अभी हमने जो मैप देखा था मछली उत्पादन से इसका रिलेशन है। वो क्वेश्चन जो आपके सामने इमेज आई थी वो आपको अच्छे से याद रखनी है। देखिए दो हज़ार छह के अंदर S S C C P O, S S C C G L के अंदर, दो हज़ार चौदह के अंदर ये सारी चीज़ें क्वेश्चन जो प्रीवियस ईयर में पूछे गए हैं और ये कितनी बार रिपीट हो रहे हैं, तो एस एस सी रिपीट ही करती है। भारत में पीत क्रांति की अगर हम बात करें तो बी इसका आंसर हो जाएगा, तिलहन से रिलेटेड है। क्लियर। निम्नलिखित में से कौन सा और कौन से युग्म सही नहीं है या है, तो यहाँ पर पूछा गया है कि इसमें जो आपके सामने सही नहीं है, देखिए नीली क्रांति उर्वरक ये गलत है, पीली क्रांति जो अंडों से ये भी गलत है, तो यहाँ पर डी इसका एक तरीके से हम कहेंगे कि ये गलत हो जाएगा। तो नीली क्रांति जो वो एक्चुअल में मत्स्य पालन से है, और जबकि पीली जो क्रांति वो तिलहन उत्पादन से, सुनहरी क्रांति यानी स्वर्ण जिसको कहते हैं वो फल बागवानी उत्पादन से, और गुलाबी क्रांति जो वो झींगा मछली से उत्पादन से रिलेटेड है। जहां तक कृषि मंत्रालय के सरकारी वर्गीकरण का संबंध संबंध है, भारत में कितने कितने कृषि जलवायु क्षेत्र हैं, तो इसका आंसर हो जाएगा एक सौ सत्ताईस। क्लियर हुआ। बीटी बीज का संबंध है, बीटी बीज का संबंध है कपास से, सी। देखिए बीटी बीज का संबंध जो है वो कपास से, इस बीटी का मतलब होता है बैसिलस, और टी का यानी थुरी थुरिनजेनिसिस, ये अजीब सा हो गया, थुरिनजेनेसिस। एक ग्राम पॉजिटिव जीवाणु है जो सामान्यतः जैविक कीटनाशकों का प्रयोग किया जाता है। सामाजिक वानिकी है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा डी, यानी कि सरकारी स्वामित्व वाली भूमि पर उपयोगी पौधों का उगाना और उनकी व्यवस्था करना। देखिए, वनारोपण को प्रोत्साहित करने के एक कार्यक्रम सामाजिक वानिकी वर्ष उन्नीस सौ छिहत्तर में इसको चलाया गया था। सामाजिक वानिकी के मुख्य रूप से तीन अंग हैं। पहला तो है कृषि वानिकी, जिसमें किसानों को अपनी भूमि पर वृक्षारोपण के लिए प्रोत्साहित किया जाता है। फिर सेकंड आता है वन भू वन भूखंड, वन विभागों द्वारा लोगों को जरूरतों को पूरा करने के लिए सड़कों के किनारों पर, नहरों के तटों पर, ऐसे अन्य सार्वजनिक भूमि पर वृक्षारोपण करना। फिर आ जाता है थर्ड नंबर सामुदायिक सामुदायिक वन भूखंड, लोगों द्वारा स्वयं बराबरी की हिस्सेदारी आधार पर वृक्षारोपण करना। फिफ्टी फोर्थ क्वेश्चन पूछा गया कि भारत में संचित सिंचित क्षेत्र में सबसे अधिक भाग पर खेती होती है, किसकी खेती होती है? ए, यानी ईख की खेती होती है। और निम्नलिखित में से किस राज्य में टैंक सिंचाई परंपरागत क्षेत्र माना जाता है? तमिलनाडु, यानी ये बी है। तो वैदिक काल से चीजें चली आ रही हैं। देखिए, टैंक सिंचाई का परंपरागत क्षेत्र जो मध्य प्रदेश, तमिलनाडु, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, पूर्वी उत्तर उत्तर प्रदेश भी आता है, पूर्वी राजस्थान भी आता है। और टैंक सिंचाई जो वो देखा जाए तो भारत में परंपरा परंपरा जो वो दक्षिण भारत की एक वैदिक काल से चली आ रही एक प्रथा है। फिफ्टी सिक्स क्वेश्चन में भारत में किस क्षेत्र में अत्यधिक असंचित खेती होती है? तो ये दक्कन का पठार है, क्योंकि यहाँ पर बारिश कम होती है। बारिश कम होने के कारण यहाँ की जो मिट्टी है वो बहुत ज़्यादा शुष्क है, ड्राई है, और यहाँ पर बालू की जो एक अंश जो है वो ज़्यादा पाए जाते हैं। तो यहाँ पर इसका आंसर हो जाएगा बी, दक्कन के पठार। फिफ्टी सेवन्थ क्वेश्चन पूछा गया कि निम्नलिखित में से कौन सा कुओं से सिंचाई के लिए उपयुक्त है? तो इसका डी आंसर हो जाएगा महानदी के डेल्टाई क्षेत्र। महानदी का जो डेल्टाई क्षेत्र कुओं की कुओं से सिंचाई के लिए उपयुक्त है। इस क्षेत्र में जल स्तर जो है ऊपर होने के कारण, धरातल के कठोर न होने के कारण कुएं आसानी से खोदे जा सकते हैं और उनसे सिंचाई हेतु जल की प्राप्ति बनी रहती है। फिफ्टी एट क्वेश्चन पे आते हैं, तमिलनाडु में निम्नलिखित में जिलों में से कौन सा जिला लवणता वृद्धि के कारण खेती योग्य नहीं है? तो इसका आंसर हो जाएगा तिरुचिरापल्ली, तो ए इसका आंसर हो जाएगा। और इसके अलावा और भी काफी सारे जो क्षेत्र हैं भारत के अंदर, जैसे आगरा, बीकानेर, गंगावती, हिसार, इंदौर, बपल्ला, कानपुर, लवणता के कारण जो है यहाँ पर लवणता अत्यधिक बढ़ गई है। फिफ्टी नाइन्थ क्वेश्चन की अगर बात करें, निम्नलिखित का मिलान कीजिए और नीचे दिए गए विकल्पों में सही चुनिए। तो चाय जो है वो असम का एक तरीके से आ जाएगा यहाँ पर, तो इसका बी इसका आंसर हो जाएगा, बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो चाय असम है, गन्ना उत्तर प्रदेश है, मूंगफली गुजरात है, सेब जो है हिमाचल प्रदेश है। दो हज़ार सत्रह अठारह की अगर बात करें तो जम्मू कश्मीर हो गया। इसके अलावा वन लाइनर की अगर हम बात करें तो भारत में कॉफी का अधिकतम उत्पादन करने वाला राज्य है कर्नाटक। भारत में किस राज्य में बांस की सहायता टपकाव यानी कहेगी कि ड्रिप की सिंचाई पद्धति प्रचलित है? मेघालय। सही सुमिलित करें, हरित क्रांति जो है वो एम एस स्वामीनाथन, श्वेत क्रांति जो है वर्गीज कुरियन, गुलाबी क्रांति जो दुर्गेश पटेल। भारत की कितनी प्रतिशत आबादी जो है वो कृषि योग्य संलग्न है? Fifty five percent, fifty five percent.
भारत की आर्थिक समीक्षा दो हज़ार सत्रह अठारह के अकॉर्डिंग हम बात करें, देश की आबादी का लगभग उनचास परसेंट जो कृषि क्षेत्र से रोजगार प्राप्त करते हैं। भारतवर्ष में खरीफ की फसल की कटाई वर्ष के किन महीनों में की जाती है? तो देखिए सितंबर अक्टूबर, ये आपको ध्यान रखना है, खरीफ की फसल और रबी की फसल। पूर्णतः कार्बनिक यानी ऑर्गेनिक बनाने वाली प्रथम भारतीय राज्य कौन सा है? सिक्किम है। तो ये हो जाते हैं आपके सामने जो भारत के अंदर जो एग्रीकल्चर से जो रिलेटेड क्वेश्चन है उनको हमने कवर किया है, जो प्रीवियस ईयर्स में आए हुए हैं। पीडीएफ आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिल जाएगा, तो जहां जाकर आप वहां से इस वीडियो की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। वीडियो पसंद आई है तो बेशक इसको लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और कुछ ज़्यादा ही पसंद आए तो शेयर कर सकते हैं वीडियो को भी एज वेल एज चैनल को भी। Thank you for watching.